आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
शहर में जिस मैदान पर भारतीय महिला क्रिकेट टीम के सदस्य दीप्ति शर्मा ने खेलकर भारतीय टीम में जगह बनाई, वो मैदान हम आपको दिखाने जा रहे हैं। छोटे से मैदान पर एकेडमी चलाकर दीप्ति के भाई सुमित शर्मा बच्चों को प्रशिक्षण दे रहे हैं। दीप्ति जब आगरा आती हैं तो दीप्ति भी बच्चों को प्रशिक्षण देती हैं। दीप्ति के भारतीय टीम में खेलने से महिला खिलाड़ियों में रुचि बढ़ी है। जिस एकेडमी में बच्चों को आप सभी खेलते हुए देख रहे हैं, वो एकेडमी है स्टार नेक्स्ट क्रिकेट एकेडमी। ये वही एकेडमी है जहां पर भारतीय महिला क्रिकेट टीम के खिलाड़ी दीप्ति शर्मा अभ्यास कर भारतीय टीम में जगह बनाई है। यहाँ पर ज़्यादा जगह नहीं है, लेकिन फिर भी दीप्ति ने इसी मैदान पर अपने आप को निखारा है। अब दीप्ति को देखकर कई अन्य महिला खिलाड़ी यहाँ पर प्रैक्टिस करने के लिए आती हैं। प्रशिक्षु महिला खिलाड़ियों का कहना है कि वो भी दीप्ति और पूनम की तरह बनना चाहती हैं।
जी सर, मुझे ये एकेडमी चलाते चलाते लगभग कुछ पाँच साल हो गए हैं और काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स है क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो अच्छा कर रहे हैं, इम्प्रूव कर रहे हैं और लगातार टीम में जगह बना रहे हैं। जैसे दीप्ति के लिए तो सभी जानते ही हैं अभी शहर में कि दीप्ति यहाँ से प्रैक्टिस करके निकली और इंडिया टीम में है, अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। उसके बाद अगर स्पेशली गर्ल्स की बात करूँ तो बहुत सारी गर्ल्स हैं जो दीप्ति और पूनम को रोल मॉडल मानती हैं, है ना। तो अभी आ, मेरे यहाँ से हैं अंडर सिक्सटीन, अंडर नाइनटीन और अभी रिसेंटली सीनियर का कैंप चल रहा है यूपीसीए का, तो उसमें भी एक बच्ची है अभी कैंप में, पूजा राजपूत, और वो लास्ट ईयर सिक्सटीन टीम में और नाइनटीन टीम में भी थी। एक बच्ची है संपदा दीक्षित, वो लास्ट ईयर अंडर सिक्सटीन में बोर्ड में थी। तो बच्चे अच्छा कर रहे हैं। दो बच्चियां हैं, परिणता यादव और अंजू, ये लोग पौंडीचेरी से बोर्ड खेले अंडर सिक्सटीन। तो आ, मैं यही कहना चाहता हूँ कि अभी गार्जियंस बहुत सपोर्ट कर रहे हैं गर्ल्स को।
सर यहाँ पे जो माहौल है ना क्रिकेट का वो काफ़ी अच्छा है तो मेरे पेरेंट्स इस चीज़ से इंस्पायर हुए और मुझे इस ग्राउंड में भेजा क्रिकेट खेलने के लिए।
किसको देखते हुए आप खेल रहे हैं?
मैं दीप्ति दीदी और पूनम दीदी को देखते हुए खेल रही हूँ।
क्या कहते हैं पेरेंट्स आप उन दोनों के बारे में?
मेरे पेरेंट्स कहते हैं जब वो आगरा से क्रिकेटर बन के निकल सकते हैं तो हम भी निकल सकते हैं।
हम्म, कितने घंटे मेहनत करते हैं इसके लिए?
सर मैं अभी ग्राउंड में तीन घंटे मेहनत करती हूँ और फिर यहाँ से जाने के बाद घर पे तीन घंटे प्रैक्टिस करती हूँ।
तीन घंटे। आगरा से दीप्ति शर्मा और पूनम के भारतीय टीम में जगह बनाने के बाद से आगरा में अभिभावक भी अपनी अपनी बेटियों को लेकर काफी संजीदे हो गए हैं। वो भी चाहते हैं कि उनकी भी बेटियां दीप्ति शर्मा और पूनम की तरह भारतीय टीम में जगह बनाएं। इस एकेडमी में इस समय दीप्ति के भाई सुमित शर्मा और अजीम बेग लगातार बच्चों को प्रशिक्षण दे रहे हैं। सुमित शर्मा और बेग लगातार इन बच्चों के साथ जी तोड़ मेहनत भी कर रहे हैं। सुमित शर्मा का कहना है कि इस एकेडमी से महिला खिलाड़ी अच्छे स्तर पर पहुंचकर अपना जौहर दिखा रही हैं।
यस और दीप्ति दीदी भी निकली हैं यहाँ से तो मेरे पेरेंट्स मेरे पेरेंट्स चाहते हैं कि मैं भी निकलूँ और मैं कुछ बनूँ और इसीलिए मुझे मेरे पेरेंट्स ने यहाँ भेजा है।
ऐसा नहीं कर हम्म, क्या कहते हैं?
नहीं नो ऐसा नहीं करते। मेरे पेरेंट्स बोलते हैं कि जाओ बाहर और बाहर की दुनिया देखो और कुछ बनो और मे मेरे पेरेंट्स चाहते हैं कि मैं क्रिकेटर बनूँ।
कि मुझे क्रिकेटर बनना है। आम दीप्ति दीदी और पूनम दीदी के साथ। कि दीप्ति दीदी और वो पूनम दीदी की तरह बनो। प्रैक्टिस करके।
कहते हैं कि प्रतिभा किसी बड़ी जगह या फिर संसाधनों के मोहताज नहीं होती है। वो अपना असर हर जगह दिखाती है। उसे बस ज़रूरत होती है केवल एक प्लेटफॉर्म मिलने की। ऐसा ही कुछ भारतीय महिला क्रिकेट टीम के सदस्य दीप्ति शर्मा के साथ भी हुआ। जरा से मैदान से दीप्ति ने अपना मुकाम बनाया। दीप्ति की तरह ही अब जनपद की अन्य बेटियाँ भी देश के लिए खेलकर अपना और अपने पेरेंट्स का नाम रोशन करना चाहती हैं। Vinod junior, Sea News Agra.